जै मातादी दोस्तों मैं हूं सोनिया और सोनिया के छोटी सी दुनिया में आपका स्वागत है तो गाइट आज है दुरगाश्ट मी और आज के दिन हम करते हैं कन्या पूजन तो बस कन्या आती ही होंगी तो फिर हम शुरू करेंगे कन्या पूजन करना तो उनके आने से पहले मैंने सारी तयारी कर ली है जो माता रानी का परशाद होता है माता रानी का भोग होता है वो मैंने सारा तयार कर लिया है बस अब उनके आने की तयारी हो रही है वो जैसे ही आएंगी तो हम करेंगे पूजन तो हम कैसे पूजन करते हैं वो भी हम आपको दिखाएंगे तो बने दिखेंगे, हमारे साथ तो शुरू करते हैं हम आज का व्लॉग तो ये माता का भोग या जो वह तैयार है उडी, छोले, हल्वा और शितला माता जी के चावल और साथ में नारियल का परशाद है जो कि हम साथ दिन अपने मंदिर में रखते हैं ये वो ही परशाद है तो ये देखें मेरी कंजके आगी हैं तो इस पर जो कंजके हैं वो थोड़ी सी कम आई है नहीं तो मेरी पूरी लोब भी कंजकों से भर जाती है तो चलिए आज इनका ही हम पूजन करते हैं तो ये देखे शुरू हो गई है अपनी मस्ती करने के लिए जेकारे शुरू हो गए है इनके अब मेरे हजबंड सब बच्चों को मूली बांद रहे हैं तो मेरे हजबंड इस तिन का भोती बेसबरी से इनतजार करते हैं कि मैं कन्या का पूजन करूँ क्यूंकि इस दिन मातारानी स्वैम हमारे घर में आती है चोटी-चोटी कंजिके अगर मिल जाए तो बाती क्या होती है तो मज़ा आ जाता है कन्या पूजन करने का क्यूंकि आपको तो पता ही है कि अब कन्या मिलनी बहुत मुश्किल हो गई है तो अगर ऐसी छोती-छोती कन्या हमारे घर में आ जाए तो हमारे जो नवरात्रे हैं वो सफल हो जाते हैं और हमें कुछ नहीं चाहिए होता है बस ये हमारे घर में आकर पैर डालने अपना तो समझे मातारानी स्वैम हमारे घर में आ गई है तो बस ये देखिए अब नमन भी अपनी आशिरवाद ले रहा है सब बच्चों को पैसे दे रहा है तो सब बच्चे खुश हो रहे हैं ये देखे कैसे आशिरवाद दे रहे हैं हमें बच्चे बस बच्चों का आशिरवाद मिल जे कंजक का आशिरवाद मिल जे और हमें क्या चाहिए तो ये पंडे जी जुवाला जी से जोत लाएं हमारे घर में फेरा डलवाने के लिए तो हमें कुछ पता ही नहीं था कि हमारे घर में मातारानी स्वेम आ रही है हम तो बस ऐसे ही बैठे हुए थे और जब हमें पता लगा कि मातारानी आ रही है तो हम तो खुश होगे, हमारी खुशी का ठेकाना िहीं नहीं रहा, जब जैसे ही मातराणी एंटर ओड़ी थी वो मैं वीडियो नहीं बना पाई, क्युकि मैं एकढह से मातराणी के दर्शन करने लगी, मंदिर में ले जाकर मातराणी की पूजा की हमने, तो जब मातराणी को लेके जा रहे हैं के जोस्त को तो मैंने अपना कैमरा लिया और वीडियो बनाने लगी मैंने सोचा कि मातरानी के दर्चन तो आप सब को भी कराने बनते हैं तो मैं आप सब के लिए वीडियो बनाने लग गई तो अब हम जा रहे हैं दूसरी भाबी के घर में तो मैं वहाँ प पर किया क्या नहीं किया तो चलिए आप हमारे साथ तो सब लेडिस मिलकर मातारानी की भेटें घारी हैं और ढोल पर नाच रही हैं तो बहुत ही मज़ा आया कि एक डम से अगर ऐसा नजारा देखने को मिल जए तो यही होता है कि हम सच में मातारानी के पास ही आ गए हैं तो इससे बड़ी और खूशी क्या मिलेगी तो चलिए आप भी देखें मातारानी की जोद के दर्शन करें और यहाँ पर देखें सब कैसे मातारानी को मना रहे हैं हर किसी के नसीब में नहीं होते हैं ऐसे मातारानी के दर्शन मातारानी भी खुद चुनती है उन लोगों के घर जिन लोगों के घर मातारानी ने जाना होता है अगर ऐसे मातारानी हमारे घर में आ जाए तो वो बात ही अलग होती है क्योंकि अगर हम खुद बुलाते हैं वो बात अलग होती है पर अगर मातारानी अपने आप हमारे घर में आए न तो उसका तो मज़ा ही कुछ और होता है जैसे कि हमारे घर में आज माता रानी बिन बुलाए आई क्योंकि माता रानी वही मज़ा होता है जब माता रानी खुद दर्चन देने आती है अपने भक्तों को वो तो बात ही कुछ अलग हो जाती है तो सब जूमने लग जाते हैं माता रानी के रंग में ये देखे सब जूम माता रामी के दन में आप भी हमारे साथ मिलकर जैकारा लगा ले माता रामी का क्या पता अगली बार आपके घर में भी ऐसे ही माता रामी आजाए बिन बोलाई दर्शन देने के लिए क्योंकि दर्शन करने तो हम बहुत बार जाते हैं पर जब दर्शन देने मातारानी हमारे घर में आती है वो बात ही कुछ अलग होती है अब पंडे जी लेके जा रहे हैं जोत को वापिस अपने साथ तो हमें बहुत अच्छा लगा कि मातारानी हमारे घर में आई है क्योंकि ऐसे ही नहीं मातारानी हर किसी के घर में जाती है मातारानी खुद वो घर चुनती है जहां पर मातारानी में जाना होता है और उन में से एक घर हमारा भी था जहां पर मातारानी आई हमारे घर पर ऐसे ही आपके घर में भी मातारानी आए जैसे कि हमारे घर में आ जाई है और सब की जोलिया ऐसे ही भरे जैसे मातारानी हमारी भर ली है अब हम आए हैं शाम के टाइम मंदिर में मातारानी को चुन्दी चड़ाने के लिए तो चुन्दी तो हमने चड़ा दी है, आप कर रहे हैं हम मंदिर के दर्शन, तो मैं और भाबी आये हैं मंदिर में, सुबा हमें टाइम नहीं मिला मंदिर में आने का, तो हम शाम के टाइम आये हैं, तो इस टाइम भी सब लोग आते हैं मंदिर में घी डालने के लिए जोत में क्योंकि नवमी तक घी डालते हैं सब लोग क्योंकि अखन जो चलती है नवमी तक तो सब लोग शाम को आती हैं घी डालने के लिए तो यहां पर बच्चे बैठी हुए हैं परशाद दे रहे हैं सबको और साथ साथ में खेल भी रहे हैं बच्चे तो चलिए हम भी परशाद ले लेते हैं और चलते हैं हम घर पर मंदिर के दर्शन करने के बाद तो गाइग बहुती बड़िया रिंकला हमारा आज का दिन मातरानी की जोती अपने आप ही हमारे घर में आज दर्शन देने के लिए इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है नवरात्रों के दिनों में अगर मातरानी हमारे घर में आए तो हमारे नवरात्रे हैं जो वो सफल हो जाते हैं तो हमारे नवरात्रे सारे बहुत ही बढ़िया निकले अच्छे से निकल गए बहुत ही मज़ा आया हमें नवरात्रे रखकर तो हमें बहुत ही अच्छा लगता है जब भी नवरात्रे का त्योहार आने लगता है तो मेरे हजबन को तो वैसी खुशी च्छा जाती है कि नवरात्रे आ रहे हैं वो मुझे एक मीना पहले ही पूछने लग जाते हैं कि नवरात्रे कपके हैं क्योंकि उनको नवरात्रे के व वो वैसे बहुत ही कम होता है कि husband wife की आपस में understanding उपर हम दो में की understanding बहुत है तो मुझे बहुत अच्छा लगता है कि वो भी ऐसे ही मेरी तरह धार्मिक ख्यालों के हैं और मैं तो करती ही थी अपनी पूजापार्ट और वो मुझे भी ज्यादा पूजापार्ट करते हैं तो बहुत मज़ा आता है कि अगर हमारी घर में हमारी family में पूजापार्ट हो सभी पूजापार्ट करे भगवान का नाम ले तो इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है तो भगवार अपने आप ही हमारे घर में रहते हैं तो आपका ये मैं व्लोग यही पर एंट कर रही हूँ अगर आपको ये मेरा व्लोग अच्छा लगा हो तो प्लीस मेरे व्लोग को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना जादा से जादा शेयर करना मिलते हैं आपके अगले व्लोग में तक तक के लिए जै माता दी